वेलकम दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल पे। दोस्तों आज जाने वाले हैं aluminium condenser को लीक जो होता है उसको रिपेयरिंग कैसे करते हैं। मैंने इसके पहले एक वीडियो भी बनाया था, तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जो लीकेज है उसको कैसे रिपेयरिंग करते हैं। तो बन रही वीडियो में देखते रहिए और बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो यहाँ पे देख सकते हो हमारा जो aluminium condenser है उसके अंदर कॉपर पाइप का भी है सिस्टम, यानी जो aluminium condenser है उसके अंदर पाइप भी, हमारा जो कॉपर पाइप है वो भी ज्वाइंट हुआ है, क्योंकि जो compressor के साइड में है वहाँ पे पूरा कॉपर पाइप है। और आज इसको हम रिपेयरिंग करेंगे और आपको दिखाएंगे किस तरह से रिपेयर करते हैं। तो बने रहिए वीडियो में, देखते रहिए लास्ट तक। चैनल पे नए आए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो यहाँ देख सकते हो फ्रेंड, हमारा जो पहले था यहीं पे लीकेज हो गया था, तो हमने इसको रिपेयरिंग भी किया था, लेकिन सेकेंड टाइम फिर लीकेज हो गया है। तो बताएंगे आपको किस तरह से इसको रिपेयरिंग करते हैं, बन रही वीडियो में देखते रहिए। तो यहाँ देख सकते हो फ्रेंड, जो हमारा ये aluminium condenser है और बाद में कॉपर पाइप है, तो यहाँ देख सकते हो ये लीकेज हो गया है। तो इसको कैसे फिक्स करेंगे आज पूरा बताएंगे आपको वीडियो में, तो देखते रहिए लास्ट तक, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। और फेसबुक पे देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को फॉलो कीजिए। तो क्या है, जो हमारा aluminium condenser होता है वो बहुत ही पतली धातु से बना होता है, लेकिन कंडेंसिंग बहुत अच्छा होता है, बेहतरीन कूलिंग का काम होता है। इसके वजह से aluminium condenser को यूज किया जाता है, क्योंकि आप गाड़ियों में देखेंगे तो वहाँ ज़्यादातर पूरे एल्युमिनियम ही होते हैं, तो क्योंकि कंडेंसिंग बहुत अच्छा होता है, हीटअप जल्दी हो जाता है, इसके लिए कूलिंग जो होता है वो बहुत बेहतरीन होता है। तो छोड़ते हैं उस बात को और यहाँ पे पकड़ते हैं इस बात को कि जो हमारा यहाँ पे एल्युमिनियम है और ये कॉपर है, इसके बीच में लीकेज हो गया था। तो क्या होता है फ्रेंड, जब जब हमारा aluminium condenser है, कभी-कभी एक पाइप का साइज़ का आता है और एक आता है पतली टाइप का। तो पतली वाली जो होती है उसको जो चिपटी कलर की होती है, चिपटी टाइप की होती है, उसको आप रिपेयरिंग नहीं कर सकते हो, उसको चेंज ही कर देंगे। तो उसके अंदर क्या होता है कि वो रिपेयरिंग का चांस नहीं होता है, क्योंकि बहुत पतले पतले से रहते हैं, इसके लिए रिपेयरिंग नहीं होता है। लेकिन जो यहाँ पे हमारे पास जो है ये आउटडोर यूनिट, और इसके अंदर क्या है, जो aluminium पाइप है वो सेम सेम हमारे कॉपर पाइप के जैसा है, यानी गोल राउंड शेप में है। तो आप इसको रिपेयरिंग कर सकते हो ईजिली। और कैसे रिपेयर करते हैं वो मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में, तो देखते ही लास्ट तक। और चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो फ्रेंड करना क्या है, देखिए ये जो हमारा फ्लेयर नट है यहाँ पे ये लीकेज हो गया है, तो हमको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, सिर्फ इस पाइप को जहाँ पे लीकेज है वो पाइप को काटना है और काटने के बाद वहाँ पे एक नया फ्लेयरिंग बनाना है। और फ्लेयरिंग बनाने के बाद, क्योंकि ये जो पाइप है ये थ्री एट का है, तो इसके अंदर क्या करना है, थ्री एट का फ्लेयर नट लेना है आपको। और फ्लेयर नट लेने के बाद जो आपका कॉपर पाइप है अगर वो छोटा है तो उसको बड़ा कर लें, नहीं तो उस पाइप को अगर इधर आपका जो ये थ्री एट का जो पाइप आप जहाँ पे लगाएंगे एल्युमिनियम का, अगर ये पाइप यहाँ तक आता है तो बहुत ही अच्छा है। जो फ्लेयर नट है उसको थोड़ा और साइड में करके और नया फ्लेयरिंग बना के, यानी पाइप जो है वो ख़राब है उसको कटिंग करके निकाल देंगे और उसके बाद वहाँ पे एक नया फ्लेयरिंग बनाएंगे। और नया फ्लेयरिंग बनाने के बाद फ्लेयरिंग भी आपको बहुत ही ज़्यादा ब्लॉक को टाइट नहीं करना है और प्यार से बनाना है ताकि जो हमारा फ्लेयरिंग है यानी जो पाइप है वो ख़राब ना हो। और उसके बाद से जो फ्लेयर नट को अच्छे से साइड में करके और जो यूनियन है थ्री एट का जो कॉपर पाइप के साथ में लगा हुआ है उसको इस एल्युमिनियम के साइड के जो कॉपर पाइप है उसकी तरफ खींचने के बाद यहाँ से काट के यहाँ से काट देना है और इस पाइप को थोड़ा लंबा करके और फिर इसको अटैच कर देना है, जिससे ये एकदम अच्छे से फिक्स हो जाएगा। तो इसी वीडियो में यही बताना था कि आप एल्युमिनियम जो पाइप होता है, लीकेज होता है, उसको आप कैसे रिपेयर कर पाते हैं। तो thank you for watching. Video अच्छा लगे तो लाइक, चैनल पर नए आए तो सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबा लें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो इस पाइप को हम लोग ने इसी तरह से रिपेयर किया। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।